हालो स्टुडेंट वेलकम दूस्वाइब करन इस्टूट माइब निर्दुश कुमार जैसे कि आप लोग मालूम है कि मैथमेटिकल साइस में जो हमारा टॉपिक चला था बुचा था हमारा नुम्रिकल अनलेसिस और नुम्रिकल अनलेसिस में था नुटन्स फारवर्ड्स इंटर्पोलिशन फॉर्मूला और नुटन्स बेगवर्ड्स इंटर्पोलिशन फॉर्मूला इसकी तीन टाइपस थे इस ट्रेलिंग मांकी बचा हुआ था हमारे पास चेक करते हैं भाईया थर्ड था इस ट्रेलिंग फॉर्मूला इस यूज उस इस्टीमेट देरिवेटिव नियर देरिवेटिव सेंटर अप टेवल चीड़ों को यह हमारे पास बचा वद चीड़ों के आप तो चलते हैं और बाकी तो हमने कर लिया थे आपका यह हो गया था फारवर्ड हो गया था और तो कुछ सवाल ना कर लिया पहले तो नहीं चाल पहले तो इसको मिसको खत्मी कर लेते हैं तो ज्यादा बेटर रहेगा चीड़ों को ठीक है हाँ कि देरिवेक टिव यूट्ट इंटर्प्लेशन फॉर्मुला इस्ट्रेलेंग सेंटर डिफरेंश इंटर्प्लेशन फॉर्मुला टेकशन मिडल वीलू अब अब दे टेवल तो सबसे पहले आप कुछ थेयोरी को यहां पर include कर लीजिए थेयोरी आप लिख लीजिए थेयोरी आप लेखिए फिर मैं आपका इसका यह थेयोरी कर सकते हैं कियोंकि पूछा जाता है कि जो Newton's Interpolation है यह numerical Differencibility है वह कितने टाप की बचुछ होती है आप इसको उतार सकते हैं चीड़ों को फिर मैं आपको डेजिसन यहां पर कंप्लेट कराता हैं चीड़ों को धिर मैं आपको जब मैं आपको उतार सकते हैं चीड़ों को चलिए रिखते हैं फर्मूला खिक है तो लिखते हैं याँ पचिन्यों को y is equal to y not plus p del y not plus del y minus 1 by 2 कि मिडल के लिए बोला या राचिरों को यहां पर तो पी बाइफ्रक्टोरियल del square y not minus plus p p square 1 upon del square y minus 1 plus del q y minus 2 by 2 plus p square of p minus 1 del 4 y minus 2 इतना बस इतना आप से बोला या राचिरों को बिटा और इतना आप से बोला गया कि derivative using the string interpolation अब string interpolation की बात आती है तो सबसे पहले बिटा हमको जो find out करना है हमको बस ओई चीज़ find out करना है यहां पर कि d y upon dx इसकी value find out करना है और d y square upon d x square इसकी value find out करना है हमको दो direction यहां पर find out करने है यह बेटा हमको given है क्योंकि जब आपने पॉलिनमल बेटा पड़ा होगा कहीं ने कहीं चीज़ों को तो आपने इस परकार से equation देखी होंगी कि equation बेटा यह आली होती है चीज़ों को a plus p h is equal to a plus p f x del f x sorry del f x del f x plus p p minus 1 इस परकार से आपने चीज़ों को देखे होगी तो वही चीज़ है आप पर तो सबसे पहले वह करना क्या है कि जो आपके पास equation number 1 है और इसमें एक चीज़ और गिवन है जो एक चीज़ में और गिवन है कि p is equal to x minus x not by h इतना आपके पास given है आपके equation number 2 माल लेता हूं और a equation में आपके पास इसमें मैं बन माल लेता हूं अब equation number 1 को p के respect में differentiate कर देंगे चीज़ों को आपकी जब y del y लाना है आपको तो equation 1 को यहाँ पर differentiate करने पड़ेगा कि इसके p के respect में चीज़ों को आप देखते हैं कैसे होगा i now like that you go differentiate with respect to p équival number 1, a ban को रिस करते हैं तो डेल वाई अपॉन डेल पी अब जो बैलू थी यह वाली किसी भी कॉंस्टेंट नंबर का जह हम डिफरेंसिट करते हैं बहुत जीरो जाता है बचे कितने मारे पास एक पी का यहां पर बन है तो यहां पर में दिपार बचे गया उलिए इतनी चीजिए को तो डेल वाई प्लस डेल वाई माई बन बाई टू अब इसका होगा टूपी टूपी डेल स्कॉर टूपी डेल स्कॉर वाई माई बन अपॉन इसको बन कर दिए डारेटली फेक्टरिल खोल देते हैं प्लस इतना बचे यहां पर तो टूपी माईस पी हो जाएगा टूपी माईस बन अपन उट थ्री टूपी माईस बन इंटू टू इंटू बन और जो इसमें आपके पास आया है डेल स्कॉर माईस बन और डेल स्कॉर माईस क्यू आएगा चीड़ोगे यहां पर डेल स्कॉर क्यू फोर होए यहां पर डेल पावर फोर इतना तो क्या कर देते हैं आपर डेल क्यू माईस बन प्लस डेल क्यू माईनस टू बाई टू इतना सिंपल से कर देंगे चीड़ोगों में आपर सिंपल से हो गया तो यहां पर जब इसका हम मल्टिफिन करेंगे आपर तो इसका जो डेरिवेटिव होगा मेरे पास पिलस पिकू क्यू माईनस टू पी यहें है कैरे टू टूव टू और। ईसका जो होगा डेल के पाउड पाउर पाउर पॉर वाईट टू už प्लैस डांड़ नक एतना मुझे कर ना था छी इतना मुझे करना था तो जो मैंने या पर कर दिया अब जो cancel out हो रहा है इसको मैं cancel out कर दूंगा और वागए कुछ तो cancel out हो जाता तो मैं इसको और simplify कर सकता हूं जो को मैं अलग-अलग करके ले सकता हूं जो को तो अब आप से बोला क्या जारा चीज़ों को क्यों कुछ conditions भी होती है मैं डेटल इक पुट कर देता हूं यहां पर तो जहां जहां पी है उसकी बैलों कितना जागी आप जीरो हो जाएक जो को बचे का कितना आपका इतना जीरों यहीं होगा यहीं होगा जोगा पी इक्वल एक्विफन नमबर 2 P is equal to X minus X naught upon H तेहां पर रखते हैं आपर कि X naught is equal to 0 और P is equal to 0 ठेक है तो इसको differentiate करते है पहले तो आप differentiation with respect to X to DP upon DX 1 minus H अब जब एक्विफन बन एक्विफन थर्ड और एक्विफन 2 को अच्छा थर्ड इसको फॉर्थ माल लेते हैं एक्विफन फॉर्थ तो पहले तो आप इतना आप इसको no down कीजिए चिर्यों को यहां पर क्वर्थ माँ क्वर्थ है, अ है ? क्वर्थ है कि अग्राइब कि अग्राइब कि अग्राइब कि हो गया बेटा है हो गया तो अब हम बेटन नेक्स्ट लिखते है यहां पर हुआ नंबर फोर्द एंड को नंबर थार्ड मल्टी पेसं कर देते हैं ऑपर इज़रों कर देतें तो डी वाई अपॉँट तो डी पी अपोण dx cancel out बेटा है आची तो क्या बचे का dy upon dx बचेगा और dy upon dx अब suppose कीजिए आप यहाँ पर कि P equal बेटा मैं 0 लोग देता हूँ यहाँ पर यह equal to 0 तो बेटा पूरी की पूरी cancel out यह P के फार मलते हैं यह भी cancel out है यहाँ यहाँ यहाँगी तो मेरे पास equations क्या बचेगी चीडियों के यहाँ पर मैं चक करता हूँ यह चीडियों को dy upon dx is equal to 1 by h ठीक है 1 by h तो यहाँ पर आएगा इतना del y not plus del y minus 1 by 2 by 2 a पूरा 0 बचे कितना minus 1 by 6 1 by 6 और del q minus 1 plus del q इतना ठीक है इतना a चीपिटा है यहाँ पे हमारे पास आज आएगी चीडियों को हमारा निकला है dy upon dx इतना अब middle terms की बात कर रहा है आप से इस प्रकार से निकाल सकते हैं तो हम इस प्रकार से स्ट्रेलिंग यहां पे यह हम कर सकते हैं को कोई बड़ी टम्स नहीं है और कोई बड़ी बात नहीं है अब कहीं मुझे इसका ओड़ी निकालने होता आय तो बैटा मेरे पास आगे एक्वेफों नमर फिप्थ हैं कहीं आप से बोल जाए यहां पर अगें अब मैं इसका डिफरेंसेट करूंगों चीजों को अगें एक्विफन नंबर फोर्थ एक्विफन नंबर फोर्थ डिफरेंसेटिशन बेस रिस्पेक्ट टू पी इसे नंबर का तो सबस्क्राइब लेखे लेता हूं चीजों को यह आपके कि दी वाई अपॉन दी पी प्लस डेल वाई नोट प्लस डेल वाई मैस बन अपॉन टू प्लस टू पी डेल स्क्वाइर वाई मैस बन और गया प्लस टू पी मैनस बन थ्री और इसका स्क्वार क्यू इसक्वार तो बैटे यहां गया क्यों डेल क्यू वाई मैनस बन प्लस डेल क्यू वाई मैनस टू बाई टू प्लस फोर पी फोर पी टू पी बाई और यहां पर आएगा वो कितना आएगा डेल पावर फोर डेल पावर फोर वाई मैनस टू इतना है अब बेटा मेरे पास जो निकल के आ रहा है वो इतना आ रहा है अब आप से बोले आ रहा है कि इसको अगेंड डिफरेंशियेट करना है बेट रिस्पक्ट टू पी क्योंकि हम इसको और भी हिसाफ से ले सकते हैं जो यहां पर कि डी एक्स स्क्वाइर अपॉन डी एक्स स्क्वाइर इस इकॉल टू लग सकते हैं डी एक्स इंटू डी एक्स अपॉन डी एक्स ठीक है यह होगा और तो कुछ समको टम्स में आपका बन में रहा हम इसको और सिंप्लिफाई कर सकते हैं चीजों को कि डी डी पी एक्स अपॉन डी एक्स अपोँ अग्स Sounds, इसकी वेलू मुझे पात्च मालूम है, और इसकीए वेलू मुझे मालूम है, पी कि डिएक्स मेंbot करना critically इसको इन स्की यह बनाए है इसकी वैलू इसकी वैलू यह है都There a है, déjà तो मैं इसी को तो लिख सकता हूँ यहाँ पर अगेन करके तुम्हें इसी को डिस्पेट कर सकता हूं कि यहां पर के डिफ्रेंशियेट इतना तो है तो इसको आप डिफ्रेंशियेट करेंगे यहां पर तो डाइट लिख देता हूं यहां पर h square a 0 a 0 a 2 del square minus 1 by 2 इसमें वोगा 2 plus 2 factorial 3 del q y minus 1 plus del q y minus 2 upon 2 इतना और इसमें कितना होगा बिटें आप बारा p square minus 2 upon factorial 4 इतना यह आएगा चीनों को बस यही हमारा answer है चीनों को यही हमारा answer है और तो आप इसको simplify नहीं कर सकते हैं चीनों को यह हमारा answer है यह निकालना था यह था इस ट्रेलिंग के लिए एकफ़ स्क्वार और डिवापन डिएक्स तो इस चीज़ को आप उतार सकते हैं चीज़ों को यहां पर चलिए आप इस चीज़ को यहां से उताने start कीजिए इसके वास्ते में सवाल लगाता है start करता हूं चीनों को इस पर एक्जांपल बताता हूं आप से दें perfectly answer आगा चीनों को है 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 कि ए है है कि है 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 उतरी हो गया बेटा एक सवाल लिखते है एकजामपल एक सार्पन एक सार्प एक एकर्फ एकर्थ ह duties पनर ुद' 19, 61, 1971 और 19, 81 उन्हेंफ एक्यासी चैल से आपके पास 12, 15, 20, 27, 49, 52 यह देखा यह और आपसे बुले रहे है कि तो find the value of, find the value of dy upon dx and d square upon dx, इन दनों की value बेटा है हाँ पर, find out करना चाहिए को, तो सबसे पहले बेटा हम लोग निकालते हैं operator, operator निकालते हैं चाहिए को यहाँ पर, कि जो हमारे बास आने वाला है, वो आए गए यहाँ पर, del why not, del square why not, del square, del q why not, और del power 4 why not, हम इस परकार से लिख लेते हैं, तो सबसे पहले हम इसका difference जो निकालते हैं वो इनके बीच में लिखते हैं चीदो को, कितना आएगा, 3, कि जिससे हमको forward और backward करने में आसान हो चीदो को, सबसे पहले तो, तो इसके बीच के जो ratio होगा, difference 5, इनके बीच में लिख दिया, 9, सभी सॉरी, 7, इनके रिशीविट हैं आपर, 12, इनके रिशीविट हैं आपर 13, ठेक है, यही होगा, इनके बीच के रिशीविट है कितना होगा, difference कितना होगा, 2, 2, 5, 1, चेक करते दुबारा, miss में लिख दो जीए, 3, 5, 7, 12, 13, ठेक है, इनके रिशीविट, 2, 2, 5, 1, इनके रिशीविट होगा, बीच में 0, 3, 4, चार नहीं भाई सब, यही तो miss में अचे हैं आपर चले होगा, इसमें से सोटाना है, माइनस चार, अब इसमें कितना होगा, 3, माइनस साथ, इसमें से घटाना है इसको, तो और इसमें से घटाना है, यहाँ पर माइनस का टैन, अब आप से बोला जा रहा है, ना बैकबर्ड की बात आई, ना फार्वर्ड की बात आई, आप से की पूचा जाए कि बैकबर्ड क के फ़ीयागा तब आप निकालेंगे और सपोर्च कीजिए और आपसे बोला गया कि वे फैंड आउट है इस फैंड आउट है है उन्निफी चॉंटन कि उन्निस तो ए टशो धिस इसकी वैलू फैंड आउट करने है इसकी वेलू फंड़ करने है मुझे कि आपके पास आप इसकी वेलू फंड़ करने हैं तो हम फ़ारबर्ड के लिए इस परकार से लेंगे चीज़ों को इस परकार लेगे और जब आपसे बोले यहां पर कि आप मुझे बताईए 1980 1980 में तो फिर हम लेगे आप बैगबार्ड के लिए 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 तो यह कुछ फॉर्मूले होते हैं जब आपके बाली नकाल लेगा और जब इस प्रिकार से बाली नकाल नहीं हो कि मुझे इसका निकालना हो तो अब 1934 है क्या खरकार आपने एक फॉर्मूला पढ़ा था पी की वेलू फिर निगलनी है और एक्स की वेलू विटा मेरे पस क्या है यहां पर इदर रखा है 1934 1934 और एक्स नॉट की वेलू विटा क्या है यहां पर यह मेरी एक्स नॉट की वेलू हो जाती है एक्स नॉट एक्स नॉट की वेलू होगी चिभी यहां पर और एच एच H क्या होता है मैंने उसने आपको रचाहे जो होता है वह X में X I is equal to zero one two three four five six– seven. यहाँ पर होता है किस पर होता है यहाँ पर एक स्पेस पर पार है मैं लिख देता हूँ सालबसाब यहाँ पर किaksi तो i I equal to zero one two three four five two इक्ष्थ पोता है मतलब इनका जो difference आ रहा है वो 10 year का है तो h equal to कितना हो जागा चीड़ों के यहां पर पी 10 plus 931 इस तर्म को सब्सक्राइब लाइए तो आपके पास आपको थ्री पी 10 तो पी की वैलुवेटर कितनी हो यहां पर पॉंट 3 और आपको मैंने जस्ट बताया हुआ है चीड़ों को जस्ट बता हुआ है कि जो इसके द्वारा डिफरेंसेट किया जाते हैं यह दिफरेंसे समय नििकाल ऐता है वह यह वो होता है चीड़ों होता है कुछ सोपासरइब होता बहुए कर दो चलते हैं लगते निचे दो कि होँए हैं Ồ f x naught plus p h is equal to x plus del p del f x plus p minus 1 del square f x equal to plus p minus 1 del square f x की होगा यहाँ पाचिनों को p minus 2 factorial 3 और मेरे बाद बेल हो कहां तरहाई थी चीज़े को factorial 4 तरहाई थी bell 5 यहाँ आप f x लग देता हूँ f x f x f x ठीक है इतना यहा प्लस p minus, p minus 2, p minus 3, factorial 4, tell about 4, f x plus p, p minus 1, p minus 2, plus p, p minus 1, p minus 2, p minus 3, p minus 4, ठीक है आप जो p की वेलू वीटा मेरे पास आई थी और इसकी वेलू की आए मेरे पास, इसकी वेलू है मेरे पास 12, f x की वेलू कितनी वेलू है आप 12, del की वेलू कितनी वेलू है मेरे पास यहाँ पर 3, del score की वेलू कितनी वेलू है आप 2, 0, इसकी वेलू कितनी 3, और इसकी वेलू कितनी मेरे पास 10, 5, तो सारी की सारी वैलू वैलू में यहां पर मैं फूट कर सकता हूं चीजों को तो मेरे पास बच्चे के बटें आप क्या कि पी इस इक्कुल टो विटा आया था पॉंट थ्री अब पॉंट थ्री विटा आप यहां रख सकते हैं और मुझे इसकी वैलू तो जीरो देखाई दे रही है और बांकि सब को आपको रख के यहां पर निकालना पड़ेगा चीजों को थोड़ा सा लेंदी होते हैं लेकिन सवाल आपको आने चीज़ों ठीक है ना रखते हैं चीजों को रखते हैं चक करते हैं चीजों को तो हम रखते पॉंट 3 पॉंट 3 प्लस पॉंट 3 पॉंट 3 माइनस 1 अपॉं अपॉंट 2 और इसकी वेलु कितनी है बेटा मेरे पास यहाँ पर दो इंटु 2 प्लस अब बेटाई डेल 3 की वेलुट बेलु जीरो है मुझे तो बेटा में यहाँ पर तो डेल्ट ली 0 पुट कर दूँगा बचे कितना मेरे पास यहाँ पर डेल 4 की बात आती है और डेल 4 वराबर क्या दिरक्खा है मेरे पास यहाँ पर डेल 4 3 दिरक्खा है बेटा आप चिने को तो del 4 ले जाना है बीटा मुझे कहा तो ले जाना है 3 तो ले जाना है 1.3 1.3-1 1.3-2 1.3-3 upon और इसको वे लोग कितनी बीटा थीन है plus plus 1.3 1.3-1 1.3-2 1.3-5 1.3-3 1.4 upon 2.5 into minus star ten minus star ten हमने सारे की वाली बीटे पर प्टकर ले चीन को और हमारा दिखर और फेर बैर की बाद चल लेधिये आपशन इसका और कुछ तो हो सकता है क्रों बस अब आप soliphone कर लिजिए चीडियों को यहाँ पर तो मेरे पास आएगा कितना है यहाँ पर इतना निकालना है अभी हम इसके वहले निकालना है चीडियों को आप कर सकते चीडियों को आपका इस परकार से आप से बोला गया तो निकालना है तो आप इस प्रकार से आप कुछ नहीं करना बस बहले चीडियों को अब सपोस कीजिए कहीं आप से बोला गया थे हैं आप निकालने के लिए के डी वाइपॉन डी एक्स इसको निकालना था तो बन बाई हैच सम्हेशन इसका जो फॉर्मूला होता है वह ओई नॉट मैनस ओई नॉट स्कॉर पिलस ओई नॉट फॉर पिलस ओई नॉट फाइव बस सबकी बैलो रख दो यहां पर और आंसर आपके पास ने क्लियर हो जाएगा जब आप से वालने खा भी डेविशन पुछा होता है ओई यहां पर डेविशन नहीं पूछा है तो दो सवाल मैं अलग अलग कर दिया चेजो को कि आप किस प्रकार से सवाल को यहां पर यूज़ हम कर सकते हैं आप उतारी यहां चेजो को झाल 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 बस बेटा कितने है बन बई 10 इसके विल्व बेटा कितने है मेरे पास है आपर 3 minus इसके विल्व बेटा कितने है आपर 2 इसके विल्व बेटा है आपर इसके विल्व कितने विल्व बेटा है आपर मेरे पास डल 4 की 3 प्लस इसके लोग अतनी मेरे पास है यहाँ पर माइनस का 10 . d y upon d x is equal to 1 by 8 minus 1 by 8 1 by 10 बिटा शीज़ों के यहाँ पर सवालों को यहां पर यहां पर यह हम करते हैं तो यह होते हैं यहां पर आप से पूछे जाते हैं और सब्सक्राइब करते हैं तो कोई दिक्केत वाली बात नहीं है बस जिन बच्चें को किस प्रकास्ति यूज किया जाता है चलिए थैंक यू सो मच बचिंग दिस वीडियो खातम करते हैं शेशन को बटा आज आज हम यहीं पर अपना आप